tejashwi Yadav ने भूमि सुधार कानून लाने की बात की है, उसको लेकर अभी हम तमाम बातें समझेंगे। वरिष्ठ पत्रकार Shrikant Pratyush ji हैं, उनसे। सर, जिस प्रकार से tejashwi Yadav का यह बयान आया है कि चंद लोगों के पास ज़्यादा ज़मीनें हैं और जो भूमिहीन हैं उनकी संख्या ज़्यादा है, तो इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, वैसे पूरे देश का आंकड़ा अगर आप देखें, बिहार ही नहीं, तो देश की 80 फीसदी आबादी भूमिहीन है।
जी। जी।
20 जो फीसदी लोग हैं उनके पास 80 फीसदी ज़मीन है पूरे देश में।
जी। जी।
तो 80 फीसदी तो ऐसे ही भूमिहीन है जो खेती करते हैं, किसानी करते हैं, और जिनके पास भूमि है उनका प्रतिशत बहुत कम है।
जी।
कम लोग हैं जिनके पास ज़्यादा भूमि है जो खेती नहीं करते हैं।
हम्म।
तो वो किसानों को, मजदूरों को देते थे बटाई पर अपनी ज़मीन कि भाई आप खेती करो, आधा अनाज हमको देना, आधा तुम रख लेना।
जी।
तो यही परंपरा लगातार चली आ रही है। लेकिन tejashwi Yadav ने जातीय जनगणना के बाद जो बयान दिया है कि बिहार में चंद लोगों के पास ज़्यादा ज़मीन है, यही landlord हैं, जिनकी आबादी ज़्यादा है उसके पास ज़मीन ही नहीं है।
हम्म।
तो tejashwi Yadav ने कहा है, इसलिए बात खास हो जाती है, क्योंकि tejashwi Yadav के इस बयान से अब आभास होने लगा है कि कहीं बिहार सरकार बिहार में ज़मीन सुधार कानून लागू करने वाली तो नहीं है, क्योंकि ये सवाल पहले भी उठ चुका है।
जी। जी।
तो अब जो लोग हैं, जो किसान हैं, जिनके पास ज़्यादा ज़मीन है, वो डरे हुए हैं, क्योंकि देखिए बिहार में जो जातीय जनगणना हुई है उस रिपोर्ट को अभी सामने नहीं लाया गया है, जिसमें ये पता चले कि किस जाति के पास कितनी ज़मीन है, कि किन लोगों के पास कितनी ज़मीन है।
जी। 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 जी।
जब आंकड़ा सामने आएगा तो चौंकाने वाला होगा।
हम्म।
और tejashwi Yadav सरकार में हैं, वो ज़रूर आंकड़े से अवगत होंगे और उसी के आधार पर ये कह रहे हैं।
जी। जी।
तो tejashwi Yadav अगर कह रहे हैं सरकार में हैं, और तो उम्मीद की जा रही है कि कहीं सरकार तैयारी तो नहीं कर रही है भूमि सुधार कानून लाने की।
जी। तो अगला ये सवाल है कि एक रिपोर्ट आई थी डी बंदोपाध्याय की अध्यक्षता में जो भूमि सुधार आयोग का जो गठन हुआ था 2006 के समय में, तो उसकी उसकी रिपोर्ट की लाने की।
देखिए बिहार, देखिए बिहार देखिए बिहार में 16 जून 2006 को डी बंदोपाध्याय की अध्यक्षता में भूमि सुधार आयोग का गठन किया गया था और रिपोर्ट आने के बाद बिहार की राजनीति काफ़ी गर्मा गई थी।
जी। जी।
सवर्ण नेताओं ने इसका जमकर विरोध किया था, अफसरों ने अंदरखाने से इसका विरोध किया, क्योंकि ज़्यादातर अफसर तो सवर्ण समाज से थे जिनकी जिनके पास बहुत खेत और ज़मीन था, तो उन्होंने भी विरोध किया।
जी। जी।
भाकपा माले ने इसे लागू करने के लिए लंबा आंदोलन भी आंदोलन भी चलाया, लेकिन नीतीश सरकार, सरकार इसे लागू करने का साहस नहीं दिखा पाई, क्योंकि नीतीश सरकार अगर ये लागू करती, देखिए उस समय तो बीजेपी के साथ नीतीश कुमार थे और बीजेपी को आपको पता है कि उनके समर्थक सवर्ण हैं, तो बीजेपी के साथ रहते हुए तो उन्होंने ये हिम्मत नहीं दिखाई।
संघर्ष भी किया। जी। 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 जी।
लेकिन अब जब उनकी सरकार आरजेडी के साथ है और tejashwi Yadav इस तरह का संकेत दे रहे हैं, तो ये सवाल उठने लगा है कि क्या नीतीश कुमार आरजेडी के साथ आने के बाद भूमि सुधार कानून लागू करेंगे?
हम्म। लाएंगे।
जो बंदो डी बंदोपाध्याय की रिपोर्ट थी भूमि सुधार को लेकर, क्या उसको लागू कर देंगे?
जी।
ये बड़ा सवाल है।
तो उसके उस, उसके लागू होने से क्या होगा उनकी रिपोर्ट से? इन लोगों के जो landlord हैं, मालिक, और जो पट्टा पर खेत ले रहे हैं, या अब उनके लिए कहा जा रहा है कि उनको सारी सुविधाएं दी जाए, इसके हिसाब से।
देखिए, आमतौर पर लोग ये समझते हैं कि जिनके पास ज़्यादा ज़मीन है उनसे ज़मीन लेकर गरीबों के बीच बांट दी जाएगी।
जी।
किसानों में यही डर है कि भाई हमारे पास ज़्यादा ज़मीन है तो भूमि सुधार कानून के तहत हमारी ज़मीन सरकार जब्त कर लेगी और गरीबों के बीच बांट देगी।
जी। दी।
लेकिन ऐसा है नहीं। डी बंदो बंदोपाध्याय की जो कमेटी है, रिपोर्ट है, उसके अनुसार जिनकी ज़मीन है उनके उनकी ही ज़मीन रहेगी, लेकिन उनकी ज़मीन पर जो खेती करते हैं मजदूर किसान, उनका रजिस्ट्रेशन होगा।
जी। जी। जी।
मतलब अभी तो कोई लिखित अभी तो लिखित एग्रीमेंट होता नहीं है कि भाई आपको हम खेत दे रहे हैं बटाई पर, ऐसे मुंह से होता है।
सारी सुविधाएं उनको। जी। मुजबानिया होता है, मुंह से जो बोल तय कर देंगे।
लेकिन अब सरकार अगर इसको लागू कर देगी तो लिखित एग्रीमेंट होगा किसान और मजदूर के बीच कि भाई फलाना किसान का खेत फलाना मजदूर ले रहा है बटाई पर और वही खेती करेगा।
हम्म। जी। हम्म।
तो रजिस्ट्रेशन जब होगा तो खेती करने वाले को सरकार की सारी सुविधाएं मिलेंगी।
जी।
अभी तो किसान को मिलती है सारी सुविधाएं, लेकिन जब दूसरे को बटाई पर ज़मीन देंगे किसान तो सरकार से मिलने वाली जो सुविधा है कृषि को, जो भी है, तो जो खेती करेगा उसी को मिलेगा।
जी। अनुदान है, जैसे बाढ़ में, सुखाड़ में, कृषि एलपीसी। जी।
खेती अगर मजदूर करेगा तो किसान को कैसे मिलेगा अनुदान?
जी।
तो सरकार चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन पर खेती हो ताकि उत्पादन बढ़े, क्योंकि जिन किसानों के पास ज़्यादा ज़मीन है वो खेती खुद कर नहीं रहे हैं, या तो शहर में रह रहे हैं या कोई और कारोबार कर रहे हैं, वो खेती नहीं कर रहे हैं।
जी। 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 जी।
वो खेती, देखिए बिहार में खेती कभी इंटरप्राइजिंग बिजनेस बन ही नहीं पाया।
जी।
खेती को इंटरप्राइजिंग बिजनेस की तरह बढ़ाया जा सकता है, कई राज्यों में बढ़ाया गया, पंजाब हरियाणा में बढ़ा है, वहाँ खेती ही बिजनेस है।
हम्म। जी।
बिहार में ज़मीन ज़्यादा है, उपजाऊ है, फिर भी एक इंटरप्राइजिंग बिजनेस नहीं बन पाया है, क्योंकि सरकार की तरफ से जो किसानों को सुविधाएं मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पाई हैं। किसानों को पहले तो बिजली पानी की सुविधा मिलनी चाहिए, सस्ती बिजली मिलनी चाहिए, किसानों को सस्ता बीज और खाद मिलना चाहिए, किसानों की जो फसल है उसका वाजिब दाम मिलना चाहिए।
जी। जी।
तभी तो किसान पैदा कर देते हैं फसल, उसका दाम ही नहीं मिलता, बिचौलिए खरीद लेते हैं और वो मुनाफा कमाते हैं।
हम्म।
तो किसान त्राहिमाम कर रहा है।
तो क्या अभी हम एक जो कहा जाता है कि अब मतलब जिनके पास ज़्यादा ज़मीनें होगी उसमें जो फॉरवर्ड जनरल की चार जातियाँ आती है, ब्राह्मण, भूमिहार, राजपूत, कायस्थ, मगर जो अभी जो और भी सर्वे करेंगे तो शायद उसमें यादव समाज का, कुर्मी समाज का, कोयरी समाज का, इन लोगों की भी ज़मीनें, तो ये फिर और विवाद बढ़ेगा, जिनके पास ज़्यादा ज़मीन होगी वो।
देखिए देखिए लालू, देखिए ज़मीन केवल सवर्णों के पास ही नहीं है, हाँ उनके पास ज़्यादा है, पहले से ज़मीन है, लेकिन उन्नीस सौ नब्बे के दशक के बाद जब से laluyadav सत्ता में आए तब से नए ज़मींदार भी पैदा हुए,
जी। जी। जी।
नए ज़मींदार पैदा हुए, नौ सामंत पैदा हुए, वो यादव हैं, कुर्मी के पास बहुत ज़मीन है।
जी। जी। जी।
तो केवल ब्राह्मण, भूमिहार और राजपूत के पास ही ज़मीन नहीं है, यादवों के पास भी आज की तारीख में बहुत ज़मीन है, कुर्मी के पास भी बहुत ज़मीन है, और भी कोयरी के पास बहुत ज़मीन है।
जी। जी। कोयरी। जी।
तो वो विरोध कर सकते हैं और विरोध के कारण ही तो नीतीश कुमार साहस नहीं जुटा पाए थे, न तो जो आयोग की रिपोर्ट थी उसको लागू कर सकते थे, लेकिन लागू करने का साहस नहीं दिखा पाए।
हम्म। जी। हम्म।
अब जब उनको ये तय, जब वो तय कर लेंगे कि भाई हमको फॉरवर्ड का वोट चाहिए ही नहीं, ठीक है ना, हमको क्रांति कर देना है, हाँ सुधार कर देना है।
हम्म। क्रांति करता था।
नीतीश कुमार ऐसे क्रांति के लिए जाने भी जाते हैं।
जी बिल्कुल।
शराबबंदी कानून को लागू किया उन्होंने, कितना विरोध हो रहा है, लेकिन फिर भी लागू कर दिया और अड़े हुए हैं अपने जीत पर।
जी। हम्म। हम्म।
दस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का नुकसान है, फिर भी कभी पीछे नहीं हटे।
हम्म।
तो नीतीश कुमार अगर फैसला कर लेंगे तो लागू कर देंगे।
और जो जो ये बातें tejashwi Yadav बोल रहे हैं उसके पीछे जो बड़ा मुखौटा है वह नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव का ही।
नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं, फैसला तो उन्हीं को लेना है।
जी।
tejashwi Yadav सरकार में है, डिप्टी सीएम है।
जी। जी।
laluyadav बहुत अहम रोल निभा रहे हैं सरकार चलाने में, लेकिन नीतीश कुमार के हाथ ही में फैसला है ना, जो भी फैसला लेंगे वो तो नीतीश कुमार ही लेंगे।
जी। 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 जी।
तो नीतीश कुमार अब आरजेडी के साथ सरकार चला रहे हैं तो क्या ये फैसला ले पाएंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है।
जी।
बीजेपी के साथ चलाते हुए तो नहीं ले पाए, नहीं ले पाए।
थोड़ा मुश्किल होता है। जी।
लेकिन अब ये भी सवाल है कि अगर ये कानून लागू हो जाएगा, नहीं कानून लागू हो,
तो जो कानून का कानून जी, फिर बिहार में एक माहौल जो बीस तीस साल पहले बना था, क्या वो ऐसा
हाँ देखिए अब तो जो जिन जिस किसान की ज़मीन है वो तो मर मिटने को तैयार होगा।
अराजक स्थितियां हो सकती
बिहार में आपको पता है ना कि बेटी और ज़मीन का बराबर दर्जा है।
जी। जी।
बेटी की इज्जत के साथ खिलवाड़ कोई बर्दाश्त नहीं करेगा और ज़मीन तो छोड़ेगा नहीं।
हम्म। हम्म।
जोरू ज़मीन और बेटी तो बहुत प्रतिष्ठा से जुड़ा हुआ सवाल है, तो आसानी से कोई खेत अपना छोड़ेगा नहीं, लड़ाई तो होगी।
पुराना। जी। जी। हम्म।
और जब भी बड़े सुधार के लिए कानून लाए जाते हैं, नियम बनाए जाते हैं, तो हिंसा होती है।
जी।
तो हिंसा से डरना की क्या ज़रूरत है, नीतीश कुमार को लाना चाहिए, क्योंकि अस्सी फीसदी ज़मीन पर बीस फीसदी लोगों का कब्जा है और अस्सी अस्सी फीसदी लोग बीस फीसदी ज़मीन के भरोसे चल रहे हैं, तो लाना चाहिए, उनको हिम्मत दिखानी चाहिए मुझे लगता है।
हम्म। जी। चल रहा है। जी।
और लेकिन दिक्कत ये है कि एक जैसे ही आयोग की रिपोर्ट आई थी तो शोर मच गया कि अब तो भाई भूमि कानून लागू हो जाएगा।
जी। हम्म।
किसानों में डर हो गया, उनको लगा कि अरे ये तो हमारी ज़मीन ही हड़प लेंगे लोग, सरकार कब्जा कर लेगी, चाहे जो जोत रहा है खेत, जो खेत कर रहा है वो कब्जा कर लेगा।
जी। हम्म। तो जमीन पट्टा पर देना छोड़ दिए।
तो लोगों ने लिखित तो कोई पट्टा दिया नहीं था, मौखिक था सब कुछ, तो लोगों ने अपने ज़मीन वापस लेना शुरू कर दिया, उससे परेशानी बढ़ गई।
हम्म हम्म, जी। हम्म। उससे और बे- बेरोजगारी और बढ़ गई।
हाँ, जो मजदूर किसानों से खेती ले खेत लेकर खेती करते थे, उनकी ज़मीन छिन गई, वो फिर बेरोजगार हो गए, उनके सामने भुखमरी की समस्या उत्पन्न हो गई।
हम्म। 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 जी।
तो अगर सरकार ये कानून ला भी देती है तो मुझे लगता है कि किसानों को भरोसा दिलाना पड़ेगा कि आपकी ज़मीन आपकी ही रहेगी, उसका मालिकाना हक खेती करने वाले को नहीं मिलेगा।
हम्म। जी। और हमें नहीं लगता है इतना आसानी से किसान समझेंगे, मानेंगे।
ये बहुत आसान नहीं है, क्योंकि र्यूमर फैलाने वाले भी लोग बहुत हैं ना, अफवाह फैलाने वाले लोग।
हम्म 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 हम्म।
अब सोचिए कि रिपोर्ट लागू ही नहीं हुई, आयोग की रिपोर्ट लागू हुई नहीं, लेकिन खबर तो फैल गई कि भाई अब सरकार तैयारी कर रही है, ज़मींदारों की ज़मीन ले लेगी, किसानों की ज़मीन ले लेगी, हाँ, सीलिंग एक्ट के तहत कार्रवाई हो जाएगी।
जी। जी। हम्म। बस ये लोग पट्टा पे देना ही छोड़े। हम्म।
देखिए वैसे भी बिहार में अभी अभी भी बहुत बड़े बड़े ज़मींदार हैं।
जी।
आप बेतिया चले जाइए, बेतिया राज का, तो कई ऐसे राज हैं, राजघराने, जिनके पास अभी भी हजारों एकड़ ज़मीन है।
हम्म। जी जी। जी।
सरकार को करना चाहिए, सीलिंग एक्ट के तहत लाना चाहिए, और जो भूमिहीन किसान हैं, मजदूर हैं, उनको मिलना चाहिए।
जी। उनको मिलना चाहिए।
लेकिन जिसके पास पंद्रह बीस बीघा खेत है, तीस बीघा खेत है, उसको सरकार कब्जा करेगी तब उपद्रव होगा।
हम्म। तब हुआ। जी।
उपद्रव इसलिए होगा कि वैसे किसानों की संख्या बहुत ज़्यादा है, लाखों में है, हजार।
पंद्रह बीस। तो ये ये तो ये तो आज़ादी के बाद भी बना था कि पंद्रह एकड़ से ज़्यादा कोई नहीं रख सकते हैं।
बिल्कुल एक लेकिन संयुक्त लेकिन संयुक्त परिवार है ना, एक परिवार में दस लोग हैं, एक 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 पिता के चार पुत्र हैं, तो साठ बीघा जमीन रख सकते हैं ना।
तो फिर फिर तीन चार पीढ़ी। जी। तो सब पे कर दिए। जी।
अब तो सरकार जैसे कानून ला देगी कि भाई ये सत्रह बीघा से आप ज़्यादा नहीं रख सकते, तो किसान बंटवारा कर लेगा का पेपर पर, भले एक साथ रहेगा, हाँ एक साथ भले रहे, सबके नाम बंटवारा कर देगा।
हम्म। हम्म। अपना अपना बेटा बेटी पत्नी सबके सबके नाम पे कर देगा। हम्म।
तो जो छोटे किसान हैं, मतलब मझौले किसान जिनके पास पचास साठ बीघा खेत है, उनसे छीनना मुश्किल होगा, क्योंकि वो तो खुद पेपर पर बंटवारा कर लेंगे ज़मीन, और बटाई पर भी खेत नहीं, नहीं देंगे गरीबों को।
हम्म। उन लोगों को परेशान हम्म। जी। अच्छा, अभी अभी के ज़माने में जैसे सौ बीघा दो सौ बीघा जैसे पहले हुआ करता था, अभी तो वैसे लोगों की संख्या इक्का दुक्का होगा जिला उला।
नहीं, एका दुका नहीं है, अभी भी सैकड़ों हजारों में उनकी संख्या हो सकती है, सैकड़ों हो सकते हैं जिनके पास पाँच सौ एक हज़ार एकड़ ज़मीन है, तो उनकी ज़मीन लीजिए ना, कहाँ विरोध होगा, क्योंकि सौ लोगों के विरोध को दबाया जा सकता है, ठीक है ना, उनको समझाया जा सकता है, लेकिन जब ये संख्या लाखों में हो जाए तो उसको दबाना, उनको समझाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
जी। जी। हम्म। दबाया जा सकता है। जी। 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 बड़ा मुश्किल हो जाएगा। चलिए, तो ये बातें हम समझ रहे थे जो tejashwi Yadav जो द्वारा कहा गया था कि जो कम, जिनकी आबादी कम है उनके पास बहुत बड़ा ज़मीन का है, मतलब कि ज़्यादा ज़मीनें हैं। तो इन तमाम बातों को समझ रहे थे। वरिष्ठ पत्रकार श्रीकांत प्रत्यूष जी अभी हमारे साथ थे। बाकी मेरा नाम रविकांत हुआ। धन्यवाद।